कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने बुधवार को कहा कि ED जैसी एजेंसियों का मुझ पर कोई असर नहीं होने वाला है। उन्होंने कहा कि ED कांग्रेस को डराकर दबा नहीं सकती है। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने यह बातें दिल्ली स्थित पार्टी मुख्यालय में कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए कहा। उन्होंने आगे कहा कि ED और ऐसी एजेंसियों का मुझ पर कोई असर नहीं होगा। मुझसे पूछताछ करने वाले अधिकारी भी समझ गए हैं कि कांग्रेस पार्टी के नेताओं को डराकर दबाया नहीं जा सकता है। उन्होंने कहा कि ED के कमरे में राहुल गांधी अकेले नहीं बैठे थे, बल्कि उस कमरे में राहुल गांधी के साथ कांग्रेस का हर नेता और कार्यकर्ता बैठा हुआ था। उन्होंने केंद्र सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि आप एक आदमी को थका सकते हो, लेकिन आप कांग्रेस पार्टी के करोड़ों कार्यकर्ताओं, नेताओं को नहीं थका सकते। सिर्फ कांग्रेस पार्टी के नेता और कार्यकर्ता उस कमरे में नहीं थे, बल्कि इस सरकार के खिलाफ जो भी बिना डरे लड़ता है वो सब उस कमरे में बैठे थे। राहुल ने रोजगार को लेकर भी मोदी सरकार पर तीखी टिप्पणी की। उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान में इस समय सबसे जरूरी बात रोजगार की है। मोदी जी की सरकार जो इस देश की रीढ़ की हड्डी है, जो इस देश को रोजगार देती है, उस रीढ़ की हड्डी को इन्होंने तोड़ दिया है। उन्होंने आरोप लगाया कि मोदी सरकार देश की सेना को कमजोर कर रही है। राहुल ने कहा कि युवाओं के लिए जो आखिरी रास्ता था देशभक्ति का, आर्मी का, उस रास्ते को इन लोगों ने बंद कर दिया है। उन्होंने आगे कहा कि सरकार वन रैंक वन पेंशन की बात करती थी, अब नो रैंक नो पेंशन है। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष ने अग्निपथ योजना को वापस लेने की मांग करते हुए कहा कि बीजेपी सरकार हमारी आर्मी को कमजोर कर रही है, देश का नुकसान होगा, ये लोग अपने आप को राष्ट्रवादी कहते हैं। राहुल ने कहा कि युवाओं के भविष्य की रक्षा करना हमारा फर्ज है और ये हम जरूर करेंगे। उन्होंने कहा कि मोदी सरकार को जिस तरह काले कानून वापस लेने पड़े थे, उसी तरह बीजेपी को अग्निपथ योजना भी वापस लेनी पड़ेगी। हिंदुस्तान का युवा हमारे साथ इस काम में खड़ा मिलेगा, क्योंकि हिंदुस्तान का युवा जानता है कि सच्ची देशभक्ति सेना को मजबूत करने में है, कमजोर करने में नहीं। ED ने नेशनल हेराल्ड अखबार से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में पांचवें दिन मंगलवार को कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी से 11 घंटे से अधिक समय तक पूछताछ की। जांच एजेंसी ने गांधी को कोई ताज़ा समन जारी नहीं किया है, पर यह माना जा रहा है कि कम से कम फिलहाल के लिए उनसे पूछताछ खत्म कर दी गई है। राहुल गांधी से पाँच दिनों में अब तक चौवन घंटों से अधिक समय तक पूछताछ हो चुकी है, जिस दौरान धन शोधन रोकथाम अधिनियम के तहत उनके बयान दर्ज किए गए हैं। गांधी से पिछले हफ्ते सोमवार, मंगलवार और बुधवार को लगातार तीन दिन पूछताछ की गई थी, जिसके बाद वह इस हफ्ते सोमवार को पेश हुए, जिस दौरान 12 घंटे से अधिक समय तक पूछताछ की गई। खबरों के अनुसार अब तक की पूछताछ में राहुल गांधी से यंग इंडियन की स्थापना, नेशनल हेराल्ड के संचालन और एसोसिएटेड जनरल लिमिटेड को कांग्रेस द्वारा दिए गए कर्ज तथा मीडिया संस्थान के भीतर धन के हस्तांतरण से जुड़े सवाल पूछे गए हैं। आज के इस खबर में बस इतना ही। मैं हूं रक्षिता मिश्रा। इस खबर पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है हमें कमेंट करके बताइए और देश और दुनिया की जरूरी खबरें देखने और सुनने के लिए Wake Up India को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। जल्द मिलते हैं नए खबर के साथ।